तो दोस्तों फाइनली आज विशाल भारद्वाज के डायरेक्शन में बनी फिल्म कुत्ते का ट्रेलर जारी किया जा चुका है हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। तो भाई कैसा है इस फिल्म का ये ट्रेलर, क्या है इस फिल्म की कहानी, ये सारी जानकारियां मैं आप लोगों के सामने रखूंगा इस फिल्म के ट्रेलर के रिएक्शन के माध्यम से। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से इस बात के लिए माफ़ी मांगना चाहूँगा कि भैया मैं इस फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू जो है वो काफ़ी देरी से आप लोगों के सामने रख रहा हूँ, और उसका कारण ये है कि भाई इस वक्त मैं जमशेदपुर में नहीं हूँ, मैं अपने गांव आ चुका हूँ और जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही मैं घर पहुँचा हूँ। और घर पहुँचते मैंने सबसे पहले यही सोचा कि भाई मैं इस फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू आप लोगों के सामने रखूँ, उसके बाद भैया हम लोग बाकी खबरों पर भी आपसे चर्चा करेंगे। तो भाई कैसी है ये फिल्म, क्या है इस फिल्म की कहानी, क्या इस फिल्म में ऐसा है कुछ खास कि भैया इस फिल्म को लेकर हम कह सके ये बात कि भाई बॉलीवुड कभी नहीं सुधरने वाली है। सच बताऊं भाई, आज जब मैं इस फिल्म के ट्रेलर को देखा, ट्रेन में ही मैंने इवन इस फिल्म के ट्रेलर को देख लिया था, तो वहीं पर मैंने ये सोचा था कि जब मैं अपना रिव्यू आप लोगों के सामने रखूंगा तो मैं आप लोगों से ये बात कहूंगा कि भैया कृपया करके अपने कान में आप वो अस्त्र डाल लीजिए जिससे मेरी आवाज़ किसी और को सुनाई ना दे, या फिर अगर आप इस फिल्म के ट्रेलर को देख रहे हो तो भैया थोड़ा सा कान अस्त्र जरूर डालिएगा, नहीं तो आपको ब्रह्मास्त्र आपके गाल पर पड़ेगा जरूर। क्योंकि ट्रेलर में जो खूबसूरत खूबसूरत शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, कुत्ते, कमीने, एमसी, बीसी, डीसी, संभोक्स, तरह तरह के जो शब्दों का इस्तेमाल किया गया है ना, वो शायद ही आप <laughs> सार्वजनिक तौर पर सार्वजनिक स्थानों में सुन सकते हो। मतलब कि जहां पर आपके परिवार के लोग होंगे वहां पर तो मुझे लगता है कि आप इस ट्रेलर को देखना पसंद नहीं करोगे। तो भाई आज जब मैं इस फिल्म के ट्रेलर को देख रहा था तो एक बात तो मुझे उसी वक्त साफ हो गई थी कि भैया विशाल भारद्वाज ने यह मन बना लिया था, या फिर कहें कि भैया उन्होंने इस ट्रेलर को जारी करके ये बात साफ कर दी थी पूरे इंडियन ऑडियंस को कि भैया ये फिल्म जो है वो केवल एक उम्र के लोगों के लिए ही है, यानी कि भैया एडल्ट लोगों के लिए है, ये किड्स और जो नवयुवक हैं उन लोगों के लिए नहीं है। यानी भैया 18 साल से नीचे के जितने भी बच्चे हैं वो इस फिल्म को नहीं देख सकते। जब भैया उन्होंने ये कैटेगरी पहले से ही सेट कर दी थी तो भाई इसको उन्होंने बिना सेंसर किए यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर क्यों डाला, एक सवाल बनता है मेरे भाई। यानी कि इनडायरेक्टली मैसेज सब कुछ दे दिया गया है कि बेटा इसमें सब कुछ देखने को मिलेगा, इसमें एसी, बीसी, डीसी सब कुछ है, अगर टिकट मिल जाए तो फिल्म देखने आ जाना, तुम्हें हर वो मसाला मिलेगा जो कि भैया तुम्हें बहुत कम फिल्मों में देखने को मिलता है। तो ये मैसेज तो दिया जा चुका है भैया ऑडियंस को। अब देखने वाली बात यह है कि भैया सेंसर बोर्ड इस फिल्म पर कितने हद तक कैंची चलाती है। अगर वो एक सर्टिफिकेट देकर इस फिल्म को सिनेमाघर में रिलीज होती है तो भैया वहां पर करती है रिलीज, तो भैया उसकी कैंची जो है वो थोड़ी स्लो हो जाएगी, शायद कट कम लगे और बीप साउंड हमें कम सुनने को मिले। तो भाई एक सर्टिफिकेट के माध्यम से तो ये फिल्म सिनेमा घरों में आएगी, ये बात साफ हो गई है।
और आज जब मैं इस फिल्म के ट्रेलर को देख रहा था तो एक बात मुझे पहले से पता भी है कि देखिए विशाल भारद्वाज की फिल्मों का ना एक कलर होता है जिसको हम लोग ग्रे शेड स्टोरी लाइन कहते हैं। उनकी आप जितनी भी फिल्में उठा के देख लीजिए, तो वो एक फिल्म थी मकबूल, ओमकारा, उसके बाद में आपके सात खून माफ, उसके बाद में कमीने, मतलब उन्होंने आज तक अपने लाइफ में जितनी भी फिल्में बनाई है उनकी फिल्मों का जो कलर होता है ना वो ग्रे होता है। और जब आप इस फिल्म के ट्रेलर को देखोगे तो ये बात आपको इसमें भी देखने को मिलेगी कि भैया हाँ, इस फिल्म की कहानी भी ग्रे शेड है, यानी कि भैया थोड़ा सा टिपिकल क्राइम ड्रामा आप कह सकते हो। क्राइम ड्रामा किस लिए? तो आप देखो, जब आप इस फिल्म के ट्रेलर को देखो तो आपको ये बात पता चलेगी कि भैया फिल्म की कहानी किस प्लॉट पर आधारित है। तो एक वैन है जिसमें करीबन चार से पांच करोड़ रुपए जो हैं वो इधर से उधर जा रहे हैं और इस वैन को लूटने के लिए अलग-अलग तरह के क्रिमिनलों का एक ग्रुप बनाया जा रहा है। किसके द्वारा? तो मुझे लगता है शायद नसीरुद्दीन शाह इस ग्रुप के लीडर हैं, जो कि अर्जुन कपूर को भी खरीद रहे हैं और उनके माध्यम से हम देख रहे हैं तब्बू भी खरीदी जा रही है। उसके बाद में इससे कोंकणा सेन जो है वो भी खरीदी जा रही है। यानी भैया अलग-अलग ग्रुप के लोगों को काम सौंपा जा रहा है कि भैया इस वैन में जो पैसा जा रहा है उसको उन्हें लूटना है। अब ये जो लूट होगी इसमें किसका कितना कट होगा, इसका निर्धारण इन्हीं लुटेरों को करना है। इन्हीं लुटेरों को ये निर्धारण करना है कि किसको कितना कट मिलेगा इस लूटपाट के माल में। और भाई उसके बाद आप देखोगे कि गोली चल रहा है, एक्शन हो रहा है, बहुत सारी चीजें इसमें करते हुए दिखाई जा रही है। अंत में एक ट्विस्ट हमें देखने को मिलता है। स्टार्टिंग में भी ये ट्विस्ट रहता है कि अर्जुन कपूर जो हैं वो सबको ये डायलॉग बोलते हैं कि आपस में लड़ने से अच्छा है कि हम सब अपना अपना गन फेंक कर, अपने हथियार फेंक कर ये फैसला करें कि किसको कितना कट मिलेगा। फर्स्ट टाइम वो जब डायलॉग हमारे सामने आता है ट्रेलर के माध्यम से, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि केवल अर्जुन कपूर जो है वो अपने गन को फेंकते हैं, लेकिन अंत में फिर उसी शॉट को रिपीट किया जाता है, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि अर्जुन कपूर के साथ में बाकी के जितने भी अपराधी सब अपना गन फेंक देते हैं। उसके बाद अर्जुन कपूर क्या करते हैं, इनको डिच करते हैं और अपने पीछे से गन निकालते हैं और बोलते हैं बेटे तुम लोग गए। उसके बाद फिर हमें एक शॉट देखने को मिलता है जहां पर ये अपराधी जो है वो अर्जुन कपूर को दौड़ा रहे हैं, या फिर अर्जुन कपूर शायद फंस जाते हैं और ये लोग अपने अपने गन को उठाकर अर्जुन कपूर को मारने के लिए दौड़ते हैं। यानी कि कहानी क्या है, <clears throat> लूट का माल है, उसे लूटना है और आपस में बांटना है। अब भाई यहाँ पर बंदर बाट वाली लड़ाई है कि कौन कितना ज्यादा हिस्सा ले जाएगा, इसका फैसला करेगा कौन? तो भैया इसका फैसला करेगी या इन अपराधियों के हाथ में उनके हथियार, मतलब कि जो जितनी ज्यादा गोलियां बरसा सकता है, जितने ज्यादा कैंडिडेट को कम कर सकता है, वो ज्यादा कट लेकर जाएगा। यही कहानी मुझे समझ में आई है। ओवरऑल आपको बताऊं तो भैया एक फास्ट मूवी हम लोग कह सकते हैं कि मतलब बहुत ही स्पीड वे में चलने वाली ये कहानी होगी, जिसमें बहुत सारी चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी होगी। तो भाई फिल्म का ट्रेलर मुझे ना ज़्यादा उतना एक्साइटेड कर पा रहा है और ना ही ज़्यादा इस ट्रेलर में हमें ऐसा कुछ देखने को नया देखने को मिल रहा है जिसको हम देखकर ये कहें कि भी ऐसी फिल्म बॉलीवुड में नहीं बनी है। इस तरह के प्लॉट की कहानी हम लोगों ने कई बार देखी है। अब देखने वाली बात यह है कि भैया ये फिल्म जो है वो विशाल भारद्वाज की फिल्म है और विशाल भारद्वाज अपनी फिल्मों में कहानी का एक अलग ही ग्राफ बनाकर ऑडियंस के सामने आते हैं जिसमें कुछ अलग मजा होता है। तो ये हम उम्मीद रख सकते हैं विशाल भारद्वाज से कि भैया वो अपनी इस फिल्म के माध्यम से लोगों का दिल एक बार फिर से जीत पाएंगे। लेकिन अब देखने वाली बात यह है कि भैया इस फिल्म में इतना सारा गाली गलौज है, तो भैया इसको लेकर सेंसर बोर्ड क्या सोचता है और इसमें जो दिखाने वाले जो आ, कुछ सीन्स ऐसे होंगे जो कि भैया सबको नहीं दिखाए जा सकते हैं, क्या उन सीन्स को काटा जाएगा या फिर एज it is ये फिल्म ऐसे ही आएगी। अगर ऐसी ही ये फिल्म आएगी तो कहीं ना कहीं ऑडियंस की मात्रा तो कटने वाली है, अगर ए का सर्टिफिकेट ये फिल्म लेकर आ रही तो। यानी कि इस फिल्म के ट्रेलर को देखने के बाद ये बात तो साफ हो गई है कि ए के ही सर्टिफिकेट के माध्यम से ये फिल्म सिनेमाघर में रिलीज होगी, ना कि यू ए के सर्टिफिकेट से। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा कि आपको ये कुत्ते, कमीने, एमसी, बीसी और संभोग वाला ये ट्रेलर कैसा लगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जोर दबाइएगा।